हेलो एस्पिरेंट्स, आज हम General Science Chemistry के अंडर पढ़ेंगे एमॉर्फस एलोट्रॉप्स ऑफ कार्बन के बारे में। हम पढ़ रहे हैं unit number 9, that is the Non Metals and its Compounds. Carbon के दो तरह के एलोट्रॉप्स होते हैं, एक होते हैं क्रिस्टलाइन जिसमें डायमंड आता है, ग्रेफाइट आता है, फुलरीन आता है। दूसरा होता है एमॉर्फस एलोट्रॉप्स जिसमें charcoal, soot, lampblack, ये सारी चीजें आती हैं। तो क्रिस्टलाइन एलोट्रॉप्स के बारे में ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में मैं पढ़ा चुकी हूँ। इस यूनिट का फोर्थ पार्ट है ये जो हम आज कवर करने जा रहे हैं। अगर आपको सारी वीडियो सीक्वेंस में चाहिए, नहीं समझ आ रहा कहाँ मिलेगी, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएँ, वहाँ पे टॉप पे जो लिंक दिया है वो केमिस्ट्री की प्लेलिस्ट का लिंक है। नहीं मिल रहा तो यूट्यूब चैनल पे जाके प्लेलिस्ट सेक्शन पे जाके केमिस्ट्री हैंड रिटन नोट्स की प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं। जितने भी वीडियोस वहाँ पे लगाई हैं सारी सीक्वेंस में लगाई हैं, वन बाय वन आप देख सकते हैं। बढ़िया से नोट्स भी आपके बन के तैयार हो जाएंगे और काफी अच्छे लेवल तक आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट की, राइट। चलिए स्टार्ट करते हैं विद द मेन कंटेंट। बस वीडियो के साथ में आप लोग नोट्स मेंटेन करते रहें। कार्बन के बारे में हम पढ़ रहे थे। एमॉर्फस एलोट्रॉप्स कौन होते हैं कार्बन के, क्या होता है, वो सब हमें आज के वीडियो में कवर करना है। तो ये होते हैं non crystalline allotropes of carbon. Actual में ये चार जो पॉइंट्स हैं हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, जस्ट फॉर द रिवीजन हम यहाँ पे फिर से पढ़ रहे हैं। एमॉर्फस एलोट्रॉप्स के अंडर जो एटम्स होते हैं ना, वो किसी डेफिनेट पैटर्न में नहीं अरेंज होते। Pieces have no sharp edges when broken. जब एमॉर्फस एलोट्रॉप्स जो होते हैं कार्बन के, जब इन्हें तोड़ा जाता है तो पीसेस के कोई शार्प एजेस नहीं होते हैं, कोई डेफिनेट मेल्टिंग पॉइंट इनका नहीं होता है, ठीक है। अब इसके एग्जाम्पल्स हम देख लें। charcoal है, soot है, lampblack है, coke, wood charcoal, carbon black, coal, ये सारे हैं। आपको पहली चीज तो ये पता होनी चाहिए कौन से क्रिस्टलाइन एलोट्रॉप्स है कार्बन के, कौन से एमॉर्फस हैं। अब आज की वीडियो में हमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज पढ़नी है coal. coal की होती है चार varieties, peat, lignite, bituminous, anthracite, वो सब हमें पढ़ना है, है ना। और उसके अलावा जो भी इनमें से कुछ इंपॉर्टेंट से होंगे वो हम कवर कर लेंगे। स्टार्ट करते हैं विद द फर्स्ट वन जो कि है lampblack. अच्छा, यहाँ पे soot है ना, इसको नहीं हमें पढ़ना, ये राख होती है तो इसमें ऐसा पढ़ने वाला कुछ है नहीं, इसलिए हम इसे कंप्लीटली स्किप कर देंगे। हम स्टार्ट करते हैं विद द lampblack. ये होती है purest form of carbon and contains 95% carbon. Purest form होती है जो भी एमॉर्फस एलोट्रॉप्स है ना कार्बन के, उसमें सबसे ज्यादा प्योर होता है lampblack. ओवरऑल अगर आपको कार्बन की प्योरेस्ट फॉर्म का पता करना है तो वो है डायमंड, ठीक है। अब वापस आते हैं lampblack के ऊपर। एमॉर्फस एलोट्रॉप्स में प्योरेस्ट फॉर्म है कार्बन की, 95% इसमें कार्बन ही होता है। इसमें क्या होता है देखिए, soot produced by burning hydrocarbons in a limited supply of air. Soot का मतलब होता है राख। तो जब हाइड्रोकार्बन्स को बर्न किया जाता है लिमिटेड सप्लाई ऑफ एयर में, तो उससे जो राख बनती है that is the lampblack, ठीक है। ब्लैक पिगमेंट की तरह यूज किया जाता है ब्लैक इंक में, शू पॉलिश में यूज किया जाता है, जो ऑटोमोबाइल्स के टायर्स होते हैं वहां पे एज अ फिलर यूज किया जाता है। और lampblack को कंसिडर किया जाता है ओल्डेस्ट नोन ब्लैक पिगमेंट, ठीक है, सबसे पुराना नॉलेज में आया हुआ ब्लैक पिगमेंट। और ये आई सूट, आंखों में स्याही लगाते हैं, काजल लगाते हैं, राख लगाते हैं, है ना, तो उसमें भी ये यूज किया जाता है, ठीक है।
lampblack समझ आ गया। कोई भी आप एलोट्रॉप पढ़े पहले तो ये पता होना चाहिए वो है किस तरह का, क्रिस्टलाइन है या एलोट्रॉप या एमॉर्फस है, ठीक है। ये हम एमॉर्फस पढ़ रहे हैं। सेकंड आ जाता है coke. अब coke जो है वो एक्चुअल में कार्बन का एलोट्रॉप नहीं है, लेकिन coke एलोट्रॉप है coal का और coal एलोट्रॉप है कार्बन का, तो फिर coke भी बन गया एलोट्रॉप कार्बन, अ, coal का। इस तरह समझ रहे हैं ना। यहाँ पे देखें आप, यहाँ पे देखें coal जो है ये है एमॉर्फस एलोट्रॉप ऑफ कार्बन और coal का एलोट्रॉप coal से बना होता है हमारा coke, ठीक है। बहुत दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, समझ आ रहा तो ठीक है, otherwise you can skip it, ठीक है। नेक्स्ट आता है कि coke में 80 से 85% तक कार्बन होता है, 80 टू 85% कार्बन प्रेजेंट होता है। एज अ फ्यूल और as a reducing agent use किया जाता है मेटलर्जी में। और कैसे ऑब्टेन कर सकते हैं आप coke को? बाय हीटिंग coal. coal को हीट करना है in the absence of air at a high temperature और आपको मिल जाएगा coke. तो इस चीज को भी आप स्किप कर सकते हैं। एक तो ये इंपॉर्टेंट है, कितना परसेंटेज थोड़ा सा ये पता होना चाहिए, ठीक है। बाकी नोट्स बना रहे हैं, लिखते चले, you never know examiner क्या पूछ ले, तो आपको तैयारी तो अच्छे से करनी ही है, है ना। तब नहीं ऐसा कि अच्छा ये इंपॉर्टेंट नहीं है हम नहीं इसको पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है। आप पढ़ते चलो। हाँ, जो चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं होती है, जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है ना, उनको आप हाईलाइट कर सकते हो। एग्जाम के टाइम में वही पढ़ी, बाकी छोड़ दिया जब रिविजन का टाइम आया, ठीक है ना। चलिए इसी के साथ फर्स्ट पेज हो गया कंप्लीट। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आ रही हो लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसी के साथ देखिए आप सब चाहें तो जीएस हैंड रिटन नोट्स भी परचेज कर सकते हैं, जिसमें history, polity, geography, economics, current affairs, art and culture, biology, इन सभी सब्जेक्ट्स की पीडीएफ्स आपको मिल जाएंगी। परचेज लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, राइट। चलिए तो अब सीधे चलते हैं अपने नेक्स्ट पेज की ओर। नेक्स्ट आता है coal, most important part of this unit, coal. बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं इसमें। सो, coal के बारे में जानेंगे, इसकी वैरायटीज के बारे में जानेंगे और किस नाम से इन्हें इसे जाना जाता है वो सब कुछ हम जानेंगे इस पेज में। बस आपने अपनी नोट्स मेकिंग करते रहना है, ठीक है। सो coal जो है ये सेडिमेंट्री डिपॉजिट है, composed predominantly of carbon. Sedimentary, igneous, metamorphic, अगर याद हो वो ज्योग्राफी में रॉक्स के टाइप्स हैं। सेडिमेंट्री डिपॉजिट माने सेडिमेंट्री रॉक्स से आपको coal मिलेगा। सेडिमेंट्री रॉक्स क्या होती हैं? जो लेयर की फॉर्म में होती हैं। इन डिटेल हम नहीं पढ़ेंगे बट लेयर की फॉर्म में होती हैं, ठीक है। तो सेडिमेंट्री डिपॉजिट्स हैं coal, प्लस ये मेनली कार्बन से बना होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे कि जो भी 90% coal है ना, ये जो हम कोयले की बात करें तो जो 90% coal है ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, उत्तरी जो, अ, हेमिस्फीयर है ना, जो अपर पार्ट है अर्थ का, वहां पे मिलता है, ठीक है। चार वेराइटीज होती है coal की depending upon the percentage of carbon. चार वेराइटीज हैं। अब किसमें कितना कार्बन होता है परसेंटेज वाइज, उस हिसाब से हम बात कर रहे हैं। चार वेराइटीज आपकी कौन कौन सी हैं? Peat, lignite, bituminous, anthracite. As it is याद कर लो भाई।
ये लो जी। अब यहाँ पे क्या होता है ना, सबसे अच्छी क्वालिटी का होता है anthracite और सबसे कम कार्बन होता है peat में। तो कैसे याद रखेंगे, ए बी सी डी आती है, अल्फाबेट्स आते हैं, तो इसको ऊपर को याद रखना, A B C D E F G H I J K L M N O O. तो मतलब सबसे पहले ए आता है, फिर बी आता है, फिर एल आता है, फिर पी आता है, ऐसे आपने याद रखना है, ठीक है। ऊपर को आपने याद रखना है, यहाँ मैं एरो लगा दूं चाहे, ऊपर को आपने याद रखना है, ठीक है। सो ऊपर को माने कि anthracite में सबसे ज्यादा कार्बन प्रेजेंट होता है, peat में सबसे कम होता है, ठीक है। अब जैसे peat है, 40 से 50% कार्बन इसमें प्रेजेंट होता है और बहुत ज़्यादा इम्प्योरिटीज इसमें होती हैं। ये बहुत ज़्यादा धुआँ, स्मोक जो है वो एमिट करता है, बहुत पॉल्यूशन इसको यूज़ करने से होता है, बहुत ज़्यादा राख इससे होती है peat से। नेक्स्ट आता है lignite. lignite को brown coal भी बोलते हैं, एक ये इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। 50 से 60% इसमें कार्बन होता है। अच्छा, कई जगह आपको मिल जाएगा 45 से 55 या 55 से 65, तो आपने कंफ्यूज नहीं होना, मोटा मोटा याद रखना है, 40-50 के राउंड यहाँ पे होता है, 50-60 के राउंड यहाँ होता है, 60 से 80 यहाँ पे होता है, 90 के राउंड यहाँ पे होता है, ऐसे याद रखना है, मोटा मोटा सा है ना। एक्जैक्टली एग्जामिनर को भी इतना दिमाग है, वो ऐसा नहीं पूछेगा आपसे कितना परसेंट कार्बन, हाँ किसमें सबसे कम है, किसमें सबसे ज़्यादा है, अच्छा जी इसको आप सीक्वेंस में अरेंज करो, किसमें कम है किसमें ज़्यादा है, वैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है, परसेंटेज नहीं कोई पूछेगा। Now lignite की हम बात कर रहे हैं, इसे brown coal भी कहते हैं। 50 से 60% इसमें कार्बन होता है। इट अंडरगो स्पॉन्टेनियस कंबशन, एकदम से आग पकड़ लेता है, बहुत बुरा होता है। फायर एक्सीडेंट्स जो माइंस में होते हैं वो मेनली lignite की वजह से होते हैं। कोई coal माइन है तो वहाँ पे lignite की वजह से फायर एक्सीडेंट हो जाते हैं, एकदम से आग पकड़ लेता है, राइट। नेक्स्ट आ जाता है bituminous, इसे soft coal कहते हैं। lignite को brown coal, bituminous को soft coal और coal को black gold, वो मैं आपको आगे बताऊंगी अभी, ठीक है। तो जो bituminous है इसमें 60 टू 80% कार्बन होता है, coke एंड गैस की प्रोडक्शन में यूज होता है। एंड जो bituminous है, very important part, most widely used and available coal, सबसे ज्यादा यूज भी bituminous होता है और सबसे ज्यादा अवेलेबल भी bituminous coal है, ठीक है। Now last but not the least is anthracite. Anthracite is the best quality coal, इसे hard coal बोलते हैं। brown coal कौन सा है, soft coal कौन सा है, hard coal कौन सा है, स्पॉन्टेनियस कंबशन किसमें होता है, सबसे ज्यादा धुआं कौन छोड़ता है, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, ठीक है। और हम क्या करते हैं, परसेंटेज याद कर रहे हैं जी कार्बन की, नहीं। अब आपने एग्जाम को समझने की कोशिश करना है, एग्जामिनर किस तरह के क्वेश्चंस डाल रहे हैं, एप्लीकेशन से क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो उसी तरह से स्टडी करनी है, ठीक है। anthracite है best quality coal, hard coal भी बोलते हैं, सेमी मेटेलिक लस्टर, थोड़ा सा मेटल लाइक लस्टर, चमचमाहट इसमें होती है। इग्नाइट्स स्लोली, धीरे धीरे आग पकड़ता है, धीरे धीरे जलता है। लेस लॉस ऑफ हीट, जिससे डेफिनेटली हीट कम यूज होगी, हाईली एफिशिएंट होता है। एंड जब ये जलता है तो एक ब्लू फ्लेम आपको दिखाई देगी, कंप्लीट कंबशन इसमें होता है। जब ये जलता है तो पूरा जल के छोड़ता है, है ना, तो इसमें पूरी तरह से जलती है चीज़, कोई पॉल्यूटेंट्स नहीं होते हैं, होते भी हैं तो ना के बराबर होते हैं। इंडिया में बात करें तो सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर में आपको anthracite मिलेगा, वहाँ पे भी बहुत कम क्वांटिटी में, 90% के अराउंड इसमें coal होते हैं। Hard coal, soft coal, brown coal, spontaneous combustion, best quality coal, lustre किसमें होता है, धीरे धीरे जो है बर्न आउट होता है, इंडिया में कहाँ अवेलेबल है, बेस्ट क्वालिटी, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में।
अब क-, यहाँ पे कोल से रिलेटेड दो तीन चीज़ें रह गई थी तो वो हम यहाँ पे पढ़ते हैं। सो, सबसे पहले कोल को जो है black gold भी कहा जाता है, ठीक है जी। सबसे ज़्यादा यूज़ इसका पावर जनरेशन में होता है, मेटलर्जी में होता है। प्लस कोल रिजर्व्स जो हैं वो छः गुना ज़्यादा अवेलेबल हैं than oil and petroleum reserves. Coal reserves are six times greater available than oil and petroleum reserves. ये तो समझ में आ गया, जितने पूरी दुनिया में ऑयल एंड पेट्रोलियम के रिजर्व्स हैं ना, उससे छः गुना ज़्यादा कोयला अवेलेबल है। एंड दुनिया का सबसे ज़्यादा कोयला बना हुआ है ड्यूरिंग कार्बोनिफेरस एज। ये एजेस भी हमने वर्ल्ड ज्योग्राफी में पढ़ी है, जहाँ पे हमने इवोल्यूशन ऑफ द अर्थ पढ़ा था, है ना, एजेस पढ़ते हैं हम वहाँ पे। तो वहाँ पे हमने कार्बोनिफेरस एज पढ़ी थी जो कि 350 मिलियन साल पुरानी है। बेस्ट क्वालिटी जो बेस्ट क्वालिटी का कोयला है वो इसी एज में बना हुआ है, ठीक है। चलिए इसी के साथ हमारा ये कोल वाला कंसेप्ट भी हो गया कंप्लीट और हमारा सेकंड पेज भी हो गया कंप्लीट। बट वेट, अभी वीडियो कंप्लीट नहीं हुई है, थोड़ा सा पेशेंस बना के रखें, बहुत लेंथी वीडियो नहीं है, बस वीडियो के साथ में नोट्स बनाएँ। एंड वन मोर थिंग, आप सब चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, आप सब चाहें तो मुझे TELEGRAM अकाउंट पे ज्वाइन कर सकते हैं। इन दोनों चीज़ों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, राइट। चलिए तो अब सीधे चलते हैं अपने थर्ड और अपने लास्ट पेज की ओर। चलिए कुछ important facts related to coal. Anthracite जो है बेस्ट क्वालिटी कोल है, बहुत कम राख वाला कंटेंट इसमें होता है, हाई लस्टर होता है। करेक्ट ऑर्डर अगर हम बात करें कोयले का based upon their carbon content, यानी सबसे ज़्यादा कार्बन किस में होता है, सबसे कम किसमें होता है, तो मैंने आपको बताया था ना वो एबीसीडी वाला फॉर्मूला, अल्फाबेट्स वाला फॉर्मूला। सबसे ज़्यादा anthracite में होता है, उससे कम bituminous में होता है, उससे कम lignite में होता है, उससे कम peat में होता है। इसे brown coal बोलते हैं, soft coal बोलते हैं, hard coal बोलते हैं। सबसे ज़्यादा अवेलेबल bituminous कोल है, सबसे ज़्यादा यूज bituminous कोल होता है, सबसे कम कार्बन कंटेंट peat में है, सबसे ज़्यादा धुआँ peat को जलाने से होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट आता है हमारा स्टेजेस ऑफ कोल ट्रांसफॉर्मेशन। अच्छा, ये कोयला बनता कैसे, तो इसके बिना स्टेजेस हैं। अब स्टेजेस हैं उल्टी, ठीक है। सबसे पहले आता है peat. सबसे पहले जो बनता है कोयला वो होता है peat, decay of vegetative matter, जो भी चीज़ें हैं सड़ रही हैं, गल रही हैं, मिलियन ऑफ ईयर्स लग रही हैं, उसके बाद बनता है peat. peat के बाद जो कॉम्प्रेस्ड peat होता है, है ना, कॉम्प्रेस्ड जब वो हो जाता है तो सेकंड स्टेज में वो lignite बन जाता है। कॉम्प्रेस्ड lignite जो होता है थर्ड स्टेज में आके bituminous बन जाता है। सबसे ज़्यादा हमारे पास bituminous अवेलेबल है, सबसे ज़्यादा यूज भी bituminous होता है। उसके बाद फोर्थ स्टेज में बनता है anthracite, and this anthracite is considered to be a type of metamorphic rock. मतलब anthracite मेटामॉर्फिक रॉक से मिलकर बना होता है, जो जाता है through, uh, high, uh, which undergoes through compression and heat and temperature change. हमने पढ़ा है ना वर्ल्ड ज्योग्राफी में, तीन तरह की रॉक्स होती हैं, igneous, igneous, sedimentary and metamorphic. Igneous तो छोड़ो अभी आप, है ना, मेटामॉर्फिक होगी लेयर्स वाली जो कोयला नॉर्मली होता है, एंड मेटामॉर्फिक जो हाई चेंज होता है जिसमें हीट एंड टेम्परेचर एंड ये सब चीज़ों में, ठीक है। तो anthracite को मेटामॉर्फिक रॉक कहा जाता है। चलिए आगे चलें। अब ये यहाँ पे ना हमारा जैसे कार्बन वाला ये कंप्लीट होने वाला है। अच्छा, इसके ऑक्साइड्स बचते हैं, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ा दूंगी, सिंगल पेज का कंटेंट है। लेकिन यहाँ पे हम क्रिस्टलाइन हमारी जो एलोट्रॉप्स हैं एंड एमोर्फस जो हमारे एलोट्रॉप्स हैं उनके बारे में थोड़ा सा देखें।
तो जो आर्टिफिशियल ग्रेफाइट है ना, कुछ फैक्ट्स हैं, है ना। जो आर्टिफिशियल ग्रेफाइट है ये ऑब्टेन होता है acheson process से। जो coconut charcoal है वो यूज होता है in the separation of inert gases. अब इससे ज्यादा हम इन डिटेल क्या करेंगे जान के, है ना, नॉट सो इंपॉर्टेंट और इतना फंडा होगा इसमें समझ में नहीं आएँगी चीजें, है ना। तो बस मोटा मोटा याद रख लो कि आर्टिफिशियल ग्रेफाइट आपको acheson process से मिलेगा। coconut charcoal को आप यूज कर सकते हैं in the separation of inert gases, and graphite जो है that is thermodynamically most stable allotrope of carbon under some standard conditions. ठीक है, ये देख लिया। अब ये है हमारा आज का last and then video complete, right. Charcoal क्या होता है? charcoal होता है इम्प्योर फॉर्म ऑफ कार्बन। इसकी हाई कैपेसिटी होती है ऑफ एब्जॉर्बिंग गैसेस, गैसेस को एब्जॉर्ब कर लेता है। अब ये अलग अलग तरह का होता है, wood charcoal है, bone charcoal है, शुगर या ब्लड charcoal है। इसको आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। wood charcoal होता है जब हम वुड को हीट करते हैं, लकड़ी को हीट करेंगे ना in the absence of air, air की एब्सेंस में एट हाई टेम्परेचर, तो हमें wood charcoal मिल जाएगा। bone charcoal क्या होता है, जब हम बोन्स के डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन करेंगे हमें bone charcoal मिल जाएगा। शुगर या ब्लड charcoal क्या होता है, जब ब्लड और शुगर की रिस्पेक्टिवली हम डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन करेंगे हमें ये मिल जाएगा, है ना। तो यहाँ पे थोड़ा सा wood charcoal देख लो, बाकी आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट है that charcoal is a impure form of carbon. चार ऑप्शंस आपके पास होंगे, क्वेश्चन होगा that which of the following is considered as the impure form of carbon. आपके पास ग्रेफाइट है, डायमंड है, आपके पास lampblack है एंड charcoal है। तो क्या करोगे आप? charcoal करोगे। lampblack तो आपके एमॉर्फस एलोट्रॉप्स में प्योरेस्ट फॉर्म है कार्बन की, है ना। चलिए, आई होप जो मैं पढ़ाती हूँ यहाँ पे आपको समझ आता है। कोई भी डाउट रहता है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आ रही हो लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसी के साथ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, सो दैट मैं जैसे ही कोई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। प्लस जो भी आपके फ्रेंड्स हैं जो भी गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके साथ भी मेरे चैनल का लिंक ज़रूर शेयर करें, so that in hand written notes का उन्हें भी कुछ फ़ायदा हो सके। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So that's it and see you soon.